आप टाइटल पढ़कर मेरे चैनल तक आए हैं, उसके लिए मैं आपका दिल से thank you करती हूँ। मैं सभी का दिल से welcome करती हूँ अपने चैनल jeewan beauty tips में। गाइस, अगर आप भी प्री मैच्योर ग्रे हेयर्स की प्रॉब्लम से परेशान हैं तो आज की वीडियो स्पेशली आपके लिए है। इस वीडियो को फुल वॉच कीजिए, अगर पसंद आए तो जाते हुए लाइक शेयर जरूर करना। गाइस, घर में छोटे बच्चे हैं, बड़े हैं, मोस्टली सभी को ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, वो है जी व्हाइट हेयर्स, ग्रे हेयर्स की प्रॉब्लम। आप मार्केट वाली dye यूज करते हैं, वो dye कुछ ही दिनों के लिए आपके बालों पर रहती है और जाते हुए जो आपके बचे खुचे ब्लैक हेयर्स हैं उनको भी साथ में व्हाइट कर देती है। तो आपको मार्केट वाली dye यूज नहीं करनी है, आपको घर पर ये हेयर पैक बनाकर अपने बालों पर लगाना है। इससे आपके बालों में बहुत ही अच्छी शाइन आएगी, साथ ही साथ आपके जितने भी व्हाइट हेयर्स हैं वो बिल्कुल कवर हो जाएंगे। आप एक बार इस पैक को बनाकर जरूर अपने बालों पर ट्राई कीजिए। तो चलिए देखते हैं कि आपको इस पैक को कैसे तैयार करना है। हमने इसमें कोई भी केमिकल वाली चीज यूज नहीं की है, हंड्रेड परसेंट नेचुरल चीजों का यूज कर कर हमने ये पैक तैयार किया है। तो चलिए देखते हैं कि इसको कैसे बनाना है और कैसे अपने बालों पर लगाना है।
इस मैजिकल होममेड हेयर dye को बनाने के लिए आपको लेना है जी लोहे का एक बर्तन। लोहे की कढ़ाई ले लीजिए, लोहे का पैन ले लीजिए, आपको लोहे के बर्तन का ही इस्तेमाल करना है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच के करीब Bringraj powder. अब आपको इसमें ऐड करना है जी एक चम्मच के करीब kalonji powder. कलौंजी हम किचन में मसाले के लिए यूज़ करते हैं, आपके घर में अवेलेबल होगी। आपको उसका एक चम्मच के करीब पाउडर इसमें ऐड कर देना है, या फिर आप पंसारी की दुकान से बहुत ही आसानी से ये आपको मिल जाएगी। आप इसे ऑनलाइन भी ले सकते हैं या फिर पंसारी की शॉप से ले लीजिए। नेक्स्ट आपको इसमें ऐड करना है जी मेहंदी पाउडर। आपको दो से तीन चम्मच अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग मेहंदी पाउडर इसमें ऐड कर देना है। मेहंदी पाउडर आपके बालों में बहुत ही प्यारा सा कलर देगा। नेक्स्ट आपको लेना है जी amla powder. आपको एक से दो चम्मच amla powder के इसमें ऐड करना है। जहाँ पर हेयर फॉल की बात हो रही हो, हेयर कलर की बात हो रही हो, वहाँ पर आंवला यूज़ ना हो, ऐसा कभी हो ही नहीं सकता। आपको एक चम्मच के करीब amla powder डाल देना है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हिबिस्कुस फ्लावर्स का पाउडर, यानी कि गुलहड़ के फूलों का पाउडर। अगर आप चाहते हैं कि आपके बालों में डार्क ब्राउन कलर आए, बरगंडी कलर आए, तो आप इसे ऐड करके देखिए, बालों में बहुत ही प्यारा सा कलर आएगा। थोड़ा सा पानी डाल दीजिए, इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। गाइस, आप जो मैंने इसमें चीज़ें ऐड की है, आप उसकी मात्रा कम या ज़्यादा अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग कर सकते हैं।
अब आपको इस पैक को कैसे पूरी तरह से तैयार करना है जिससे कि आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिले, उसके लिए अब आपको जाना है जी अपनी किचन में। किचन में जाकर गैस का फ्लेम ऑन कीजिए, बिल्कुल हल्की आंच पर। इसे आपको दो से तीन मिनट पकाना है। पकाने के बाद ये बिल्कुल डार्क ब्लैक कलर में कन्वर्ट हो जाएगा। आपको बिल्कुल इसी तरह का ही पैक चाहिए। आपको इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। जब ये ठंडा हो जाए तो आपको इसे कैसे अपने बालों पर अप्लाई करना है। आप हेयर पैक तो बना लेते हैं बट उसे बालों पर सही तरीके से कैसे लगाना है आपको ये नहीं पता होता है, जिसके कारण आपको अच्छा रिजल्ट नहीं मिलता है। गाइस, कुछ व्यूअर्स का ये भी कमेंट होगा कि दी हम इस पैक को बनाकर स्टोर कर सकते हैं, तो डियर आप एक से दो दिन के लिए इसे स्टोर कर सकते हैं, इससे ज़्यादा आपको इसे स्टोर नहीं करना है। आप इसे इंस्टेंट बनाएं और आधा घंटा के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ दीजिए और उसके बाद अपने बालों पर अप्लाई कर लीजिए। आपको स्टोर नॉर्मल टेम्परेचर पर ही इसे करना है, फ्रिज में स्टोर नहीं करना है। इसको लगाने से पहले मैं आपके साथ लाइव रिजल्ट शेयर कर रही हूँ। आप देखिए जिनके बालों पर हमने इस पैक को लगाया है उनके बाल बिल्कुल ब्लैक कलर में कन्वर्ट हो चुके हैं। लगाने से पहले आफ्टर बिफोर आपके साथ रिजल्ट शेयर कर रही हूँ। पहले देखिए कि पूरी तरह ही बाल काले हो चुके हैं, बहुत ही प्यारा सा कलर इनके, इनके बालों पर आया है। अगर आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम है तो भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप इसे सफ़ेद बालों को कवर करने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। गाइस, आपको लगाने का सही तरीका पता होना चाहिए। वीडियो को स्किप मत कीजिए, वीडियो को फुल वॉच कीजिए। अब मैं आपको इसे लाइव लगाकर दिखा रही हूँ बालों पर। उसके बाद हेयर वॉश करने के बाद आपको बिल्कुल ऐसे का ऐसा ही रिजल्ट मिलने वाला है। अब आप देखिए कि इनके बाल फ्रंट से बिल्कुल वाइट हो चुके हैं। आप देखिए वीडियो में इनके जहाँ जहाँ से आपके बाल सफ़ेद हो चुके हैं वहाँ पर इस पैक को लगा लीजिए और एक से डेढ़ घंटे के लिए इसको ऐसे ही छोड़ दीजिए और फिर आपको नॉर्मल पानी से अपने बालों को वॉश करना है, शैम्पू यूज़ नहीं करना है। इस पैक को लगाने से पहले आप अपने बालों को अच्छी तरह से शैम्पू की हेल्प से वॉश कर लीजिए। उसके बाद इस पैक को अपने बालों पर अप्लाई कीजिए और एक से डेढ़ घंटे के बाद नॉर्मल पानी से बालों को धो लीजिए। जैसा रिज़ल्ट मैंने आपके साथ शो किया है आपको बिल्कुल वैसा ही रिज़ल्ट मिलेगा। चाहे जितने भी सफ़ेद बाल हों आपके, पहली बार में ही आपको 80 से 90 परसेंट रिज़ल्ट मिल जाएगा। बेस्ट रिज़ल्ट के लिए आप इस पैक को महीने में तीन से चार बार अपने बालों पर अप्लाई कीजिए। दो से तीन बार अप्लाई करने के बाद ही आपके पूरे के पूरे बाल काले हो जाएंगे गाइस। तो आप इस natural homemade hair dye को बनाकर ज़रूर अपने बालों पर अप्लाई कीजिए, आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। आपके घर में जितने भी मेंबर्स हैं सभी इसे अप्लाई कर सकते हैं, हर उम्र का व्यक्ति इसे यूज़ कर सकता है। हमने इसमें कोई भी केमिकल यूज़ नहीं किया है।
तो आपको इसे पूरे बालों पर अच्छी तरह से अप्लाई कर लेना है। बालों की जड़ों पर इसे अच्छी तरह से लगाइए, बालों की लेंथ पर इसे लगाइए। गाइस, अगर आपको हेयर से रिलेटेड या फिर स्किन से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, अगर आपने अभी तक भी कभी भी मेरे चैनल पर विजिट नहीं किया है, फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो को वॉच कर रहे हैं, तो आज ही मेरे चैनल jeewan beauty tips पर विजिट कीजिए। वहाँ पर आपको बहुत सारी होम रेमेडीज़ देखने को मिलेंगी जिनको यूज़ कर कर आप अपनी स्किन का और हेयर का नेचुरल तरीके से ख्याल रख सकते हैं। आपको बिल्कुल उसी तरीके से इस पैक को बनाना है जैसे कि मैंने आपको बताया है और अपने बालों पर लगाना है, तभी आपको बेस्ट और हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। इसको इस्तेमाल करने के बाद अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर नीचे कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिए। आप जब भी कमेंट कर कर मुझसे कुछ पूछते हैं मुझे बहुत ही ज़्यादा खुशी मिलती है। अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करना और भी अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। घर का हर उम्र का व्यक्ति इस पैक को लगा सकता है, आपको बहुत ही अच्छा और औसम रिजल्ट मिलेगा।
उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपको बहुत ही अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो जाते हुए वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए। आप हमेशा वीडियो वॉच कर लेते हैं बट वीडियो को लाइक शेयर करना भूल जाते हैं। आपके एक एक लाइक से मुझे बहुत सारी मोटिवेशन और सपोर्ट मिलती है। अपना सपोर्ट और प्यार मेरे चैनल पर इसी तरह बना के रखिए। अगर आपने अभी तक भी मेरे चैनल पर कभी विजिट नहीं किया है तो जाते हुए मेरे चैनल पर विजिट जरूर कीजिए। आपको वहां पर बहुत सारी होम रेमेडीज देखने को मिलेंगे जिसका इस्तेमाल कर कर आप नेचुरल तरीके से अपने बालों की और स्किन की केयर कर सकते हैं। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मुझसे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई आपको जरूर दूंगी। गाइस, आप जहां भी सोशल मीडिया पर एक्टिव रहते हैं, फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर, इंस्टाग्राम, वहां पर इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। तो मिलते हैं मेरी नई और नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा, हमेशा खुश रहें, be positive. Thanks for watching, take care, bye bye.